नमस्कार दोस्तों, अगर आपके डॉक्टर ने कहा है कि आपको डिस्क बल्ज की शिकायत है या फिर डिस्क हर्निया की शिकायत है, तो उन्होंने आपको आगे झुक करके काम करने के लिए भी मना किया होगा, भारी सामान उठाने के लिए भी मना किया होगा। इसके पीछे एक साइंटिफिक कारण है। इसी कारण के बारे में इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो इसे जरूर सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के साथ बगल में बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर लें ताकि नए वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहेंगे। फ्रेंड्स, डिस्क बल्ज आखिर होता क्या है, थोड़ा सा इस चीज़ को हम समझ लेंगे तो मैं आगे जो इसका कारण बताने वाला हूँ आपको क्यों आगे नहीं झुकना है वो बेटर आप समझ पाएंगे। डिस्क बल्ज होता है कि हमारे रीढ़ के हड्डियों में, हमारे पीठ में, spine में वर्टिब्रास होते हैं। तो हर एक वर्टिब्रा के बीच में एक सॉफ्ट टिश्यू डिस्क टाइप का एक स्ट्रक्चर होता है जिसे हम इंटरवर्टिब्रल डिस्क कहते हैं। ये डिस्क बहुत ज़रूरी है हमारे बॉडी को फ्लेक्सिबल बनाने के लिए। हम देखिए कितने आराम से हम झुक सकते हैं, ट्विस्ट कर सकते हैं, जंप कर सकते हैं। ये सब इसलिए हो पाता है क्योंकि हमारे जो वर्टिब्रल बोन है उसके बीच में जो डिस्क है वो डिस्क शॉक अब्जॉर्बर का काम करता है और वो फ्लेक्सिबिलिटी मेंटेन करता है। लेकिन किसी कारणवश किसी रॉन्ग पोजीशन में हमने भारी सामान उठाया या फिर जिनका काम लंबे समय तक बैठ करके एक ही पोजीशन में बैठे रहना है या फिर ड्राइविंग करना है, उन लोगों में, या फिर कोई किसी भी कारणवश अगर मान लीजिए उस इंटरवर्टेब्रल डिस्क में किसी प्रकार का कोई पंक्चर आ जाए, उसमें से जो अंदर का जो जेली लाइक मटेरियल है वो बाहर निकल जाता है, वो हर्निएट हो जाता है, बल्ज हो जाता है, बगल से गुजर रहे नस को वो दबाता है। इसीलिए हमारे हमें वो पेन होता है, हमारी कमर में भी दर्द होता है और हमारे पैरों में भी वो रेडिएशन होता है क्योंकि वो वो नस हमारे पैरों से होते हुए गुजरता है, जिसे हम सियाटिका नाम के प्रॉब्लम से भी जानते हैं। तो अगर हम डिस्क बल्ज के प्रॉब्लम को अगर हम सॉल्व करते हैं तो सियाटिका का भी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन निकल जाता है। तो आ, हमारे डॉक्टर्स आखिर मना क्यों करते हैं भारी सामान उठाने से या फिर आगे की तरफ झुकने से? देखिए फ्रेंड्स, भारी सामान उठाने से हमारा डिस्क जो ऑलरेडी बल्ज हो चुका है, दबा हुआ है, वो उसके ऊपर और प्रेशर डालता है, जिसके कारण बस और ज़्यादा पीछे की तरफ वो बल्ज होता है, हर्निएट होता है उसका जेली लाइक मटेरियल, और वो और ज़ोर से और प्रेशर से सियाटिक नर्व को कंप्रेस करता है। इसीलिए हमें भारी सामान उठाने के लिए मना किया जाता है। और आगे की तरफ झुकने से क्या होता है, देखिए जब हम आगे की तरफ झुकते हैं तो हमारा डिस्क है वो, उसका जो प्रेशर है वो पीछे की तरफ पुश होता है वो, ठीक है। नॉर्मल कंडीशन में तो ये ठीक है, मगर जब किसी को डिस्क हर्निया का शिकायत हो गया है तो जब हम आगे की तरफ झुकते हैं तो उसका जो हर्निएटेड पार्ट है, हर्निएटेड जो डिस्क मटेरियल है, जेली लाइक मटेरियल है, वो और पीछे की तरफ पुश होता है, जो कि पहले से दबा रहे नस को और ज़ोर से दबाता है और हमें पेन बढ़ जाता है। इसीलिए हमें आगे की तरफ नहीं झुकना चाहिए। इस एनिमेशन के ज़रिए आप समझिए, देखिए कि जब हम आगे की तरफ झुक रहे हों तो देखिए ये जो इसे और पुश कर रहा है पीछे की तरफ, जो herniated disc को और पुश कर रहा है और ये नसों को दबा रहा है। नसों को दबाएगा तो जाहिर सी बात है हमारा पेन और symptoms बढ़ता जाएगा। तो इसके लिए एक्सरसाइजेस भी हम इस तरह से डिज़ाइन करते हैं कि वो आगे की तरफ ना झुके, वो वही सब एक्सरसाइजेस हम प्रिस्क्राइब करते हैं जिसमें पीछे की तरफ बेंड होना पड़ता है, ठीक है, जिसे हम एक्सटेंशन बायस्ड एक्सरसाइजेस बोलते हैं। जैसे जैसे हम पीछे की तरफ अगर एक्सरसाइज करने बोले तो धीरे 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 क्या है कि वो अपनी जगह पे सेट होने लगता है जो बल्ज डिस्क, और हमें कमर दर्द में भी रिलीफ मिलता है और symptoms में भी रिलीफ मिलने लगता है। तो इस एक्सरसाइजेस के बारे में पहले से भी बहुत सारे वीडियोस में मैंने बनाए हैं, आप लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँ, वहाँ पे जाकर देख सकते हैं। और इससे कई सारे रिलेटेड, जैसे क्या क्या आपको प्रिकॉशन लेना है, क्या हम जैसे कि आपको झुक करके तो काम नहीं करना है, लेकिन आप किस तरह से इसको मॉडिफाई कर सकते हैं अपने होम में, ताकि आप अपना घर का काम भी कर सके और आपका प्रॉब्लम भी आगे ना बढ़े, डिस्क का प्रॉब्लम आगे ना बढ़े। इसके ऊपर मैंने बहुत विस्तृत चर्चा मैंने ऑलरेडी कुछ कुछ वीडियोस में की है। मैं सब एक एक वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप जाकर के वहाँ पे देख सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छा लगा होगा। कैसा लगा आप अपना राय दें, ओपिनियन दें कमेंट बॉक्स में। और अगर आप पहली बार हमारे चैनल में हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी करो, इस वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दें। Thank you for watching friends, bye bye.